तो दोस्तों थंबनेल पर आपने बिल्कुल सही पढ़ा है। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं कि एक्चुअली अमेरिका के अपनों ने ही अमेरिका की करेंसी को पूरी तरह से डुबो दिया है। असल में जब रशिया यूक्रेन वॉर शुरू होता है, उस समय अमेरिका सहित उसके सारे सहयोगी ये चाहते हैं कि इस बार कुछ ऐसा खेला करेंगे कि रशिया को पूरी तरह से बर्बाद कर देंगे और कुछ युद्ध में इस तरह से फंसाएंगे यूक्रेन की सहायता से कि रशिया को दोबारा खड़ा होने में दशकों लग जाएंगे। और इसमें कोई दो मत नहीं है कि रशिया को काफी नुकसान भी हुआ, लेकिन इसके बावजूद व्लादिमीर पुतिन ने अपनी सूझबूझ के चलते अपनी देश की इकोनॉमी को काफी अच्छे से मैनेज किया और वो डेंट नहीं पहुंचने दिया अपने देश को जो कि ये लोग पहुंचाना चाहते थे। लेकिन अगर वहीं पर अमेरिका और उसके सहयोगी देशों की बात की जाए तो हम लोग देख सकते हैं कि इनके पूरे क्षेत्र में रिसेशन फैल चुका है। इसी के साथ साथ जब अमेरिका ने रशिया के ऊपर भारी भरकम सैंक्शंस लगा दिए और डॉलर का इस्तेमाल एक हथियार के तौर पर किया, इसके बाद पूरी दुनिया एक्चुअली कॉन्शियस हो गई और लगभग सभी ने डी डॉलराइजेशन शुरू कर दिया। एग्जाम्पल अगर भारत का ही लिया जाए तो भारत ने 20 से ज्यादा देशों के साथ करार कर लिया है इसी दौरान कि अब हम लोग ट्रेड लोकल करेंसी में करेंगे जिसमें अपने रुपये को चलाया जाएगा। और रशिया से ऑयल का ट्रेड अगर छोड़ भी दिया जाए, उसके बावजूद भारत द्वारा पिछले कुछ समय में 20 बिलियन डॉलर्स जितना रुपये में ट्रेड किया गया। इसके साथ साथ आपको याद होगा इसी युद्ध के दौरान अमेरिका के सबसे बड़े सहयोगियों में से एक फ्रांस, उसके राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो चाइना में खड़े होकर, चाइना यानी अमेरिका का इस समय कट्टर प्रतिद्वंदी, वहां पर खड़े होकर ये आह्वान करते हैं अपने बाकी के यूरोपियन देशों से कि अमेरिका की निर्भरता समाप्त करनी होगी और इसके अलावा हमें अमेरिका की करेंसी के ऊपर भी निर्भरता समाप्त करनी होगी। और उनका ये जो बयान था इसकी बाद में कई जगह पर निंदा जरूर हुई, लेकिन इसका असर देखने के लिए मिल रहा है क्योंकि अब दुनिया भर के देशों ने दूसरी करेंसीज का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, जिसमें प्रमुखता से नाम निकलकर यूरोपियन देशों की करेंसी यूरो निकल कर आ रही है। एक तो यूरोपियन देशों का ही समूह इतना बड़ा है, लगभग 32 देश हैं इसमें, तो इन सभी देशों ने अपनी खुद की करेंसी में ट्रेड करना शुरू कर दिया है और दुनिया के बाकी देशों ने भी डॉलर का इस्तेमाल करना अब काफी हद तक कम कर दिया है, जैसा एग्जाम्पल मैंने भारत का दिया। इसके अलावा रिसेंटली आईएमएफ की तरफ से कुछ डाटा रखे गए हैं जो चौंकाने वाले हैं। इनके अनुसार 1999 में जहां पर दुनिया भर के अंदर यानी ग्लोबल रिजर्व करेंसी के तौर पर डॉलर की हिस्सेदारी इकहत्तर परसेंट हुआ करती थी, वहीं 2010 में कम होकर बासठ परसेंट हो गई और अगर वर्ष 2020 की बात की जाए तो ये केवल 58.41% ही रह गई है। और वर्ष 2020 से 24 तक का डाटा अभी उपलब्ध नहीं है, वरना ये आंकड़ा और भी नीचे आ चुका है। लगभग 40% मान लीजिए, इतनी ही ग्लोबल रिजर्व करेंसी के तौर पर डॉलर का इस्तेमाल अब किया जा रहा है। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि दुनिया के लगभग सभी देश, जिसमें भारत भी काफी प्रमुखता से अपनी रिजर्व करेंसी के तौर पर डॉलर को हटाकर सोने को प्राथमिकता दे रहा है। और भारत की विदेशी मुद्रा भंडार में जो सोने की हिस्सेदारी है वो अब बढ़कर पचपन दशमलव आठ बिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुकी है। इसके साथ साथ पिछले सप्ताह भारत के द्वारा 1.24 बिलियन डॉलर्स का गोल्ड खरीदा गया। इसके अलावा अगर पिछले साल की तुलना में इस साल हम लोग हमारा खुद का गोल्ड रिजर्व देखें तो इसमें तेरह टन की बढ़ोतरी हुई है और अब गोल्ड रिजर्व के मामले में भारत दुनिया का नौवां सबसे बड़ा देश बन चुका है। और मैं आपको बता दूं कि ये गोल्ड रिजर्व वही है जो गवर्नमेंट के पास है, जो आम इंसान यूज करते हैं, जो हमारे यहाँ महिलाएं ज्वेलरी वगैरह पहनती है, वो गोल्ड आप इसमें काउंट मत कीजिए। इसके साथ साथ अगर दुनिया भर की बात की जाए तो अमेरिका के डॉलर को त्यागते हुए पूरी दुनिया के अंदर वर्ष 2021 में 450.1 टन सोने की खरीदारी की गई। इसके बाद वर्ष 2022 में यह आंकड़ा और बढ़ जाता है और करीब तीन गुना बढ़ जाता है और ग्यारह टन सोना खरीदा जाता है। इसके बाद वर्ष 2023 की बात की जाए तो थोड़ा सा कम जरूर हुआ है, लेकिन फिर भी आंकड़ा एक टन रहा है। और ओवरऑल अगर बात की जाए तो पिछले छह सालों में जो सोने की खरीद है वो 68 परसेंट तक बढ़ चुकी है। क्योंकि अब दुनिया भर के देशों को इस बात का डर सता रहा है कि अगर अमेरिका से किसी तरह का कोई कॉन्फ्लिक्ट हमारा हो जाता है तो वो रशिया के विदेशी मुद्रा भंडार की तरह हमारा विदेशी मुद्रा भंडार भी सीज कर सकता है, अगर वो डॉलर में रहा तो। इससे अच्छा है कि इसके बदले हम लोग गोल्ड को रिजर्व करके रखें और इससे अमेरिका के डॉलर को तगड़ी चोट पहुंची है। और इसी के परिणाम स्वरूप अभी कुछ ही दिन पहले अमेरिका के अंदर राष्ट्रपति पद के दावेदार डोनाल्ड ट्रंप द्वारा यह भी कहा गया है कि मेरे आने के बाद, यानी अगर मैं सत्ता में लौटता हूं तो डी डॉलराइजेशन करने वाले देशों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यानी बलपूर्वक अब वो डॉलर का इस्तेमाल करवाने की बात दुनिया के सामने रख रहे हैं। हालांकि काफी बेतुका बयान था उनका, लेकिन इस तरह का बयान उनकी तरफ से दिया जाना ये अपने आप में इस बात की घोषणा करता है कि डॉलर का सूर्यास्त होना शुरू हो चुका है।